Hey dosto, welcome to Tally Prime course part 17। और अभी लास्ट video में हमने सीख लिया है परचेस एंड सेल्स वाउचर के बारे में, और आज की इस video में हम देखने वाले हैं कि सेल्स और परचेस एंट्री के होने के बाद जब सामने वाली पार्टी से पैसा आएगा या जब हम सामने वाली पार्टी को पैसा देंगे तो हम क्या entry करेंगे, उसके क्या इफ़ेक्ट्स पड़ेंगे, उसके कहाँ पे इफ़ेक्ट पड़ेगा, क्यों पड़ेगा, क्या रीज़न होगा, ये सब हम आज के इस video में जानने वाले हैं। तो अभी अपन सबसे पहले आ जाते हैं मेन गेटवे में अपने tally prime के। इसके बाद अपन सिंपली सबसे पहले जाएंगे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में, और या आप सिंपली पी प्रेस कर सकते हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे परचेज अकाउंट में अभी 77,000 दिखाई दे रहा है। जैसे मैं इसको एंटर करता जाऊँगा तो आप यहाँ देख सकते हैं आपको आपकी जितनी भी entry है वो मंथ वाइज और डेट वाइज दिख जाएगी, पर ये सब entry क्रेडिट की है और इसके कहने का पर्पज़ है कि इसको अभी आपने पे नहीं किया है, इसमें से सिर्फ ये कैश वाला पेड है, बाकी अभी आपको पे करना है। अब सेम ऐसे ही हम बाहर आएंगे एस्केप करते हुए और जाएंगे इधर सेल्स अकाउंट में। अब यहाँ सेल्स में आप देख सकते हैं आपको 1,15,000 का सेल्स दिखाई दे रहा है। जैसे ही परचेज जमा हुआ था date wise and month wise बिल्कुल सेम उसी प्रकार। इसमें भी अगर आप देखें तो सिर्फ फर्स्ट वाले को छोड़ के बाकी तो जो ट्रांजैक्शन है उसमें आपको पैसा लेने को आ रहा है, क्योंकि ये हमारा क्रेडिट सेल था। अब एक्चुअली में आज हम देखने वाले हैं जिसको हमने क्रेडिट में माल बेचा है उसका जब पैसा आएगा तो entry कैसे बनेगी, और जब हमने Credit Purchase किया है तो उसको पैसा दे टाइम कैसी entry बनेगी। तो चलिए दोस्तों देखते हैं। अब पहले अपन ने जो माल बेचा है उसका पैसा अपने लोगों से लेते हैं, क्योंकि अगर पैसा नहीं आएगा तो हम अपने परचेस का कैसे पटाएंगे। इसके लिए अपन अपने मेन गेटवे में आएंगे और उसके बाद अपन इस वाउचर वाले ऑप्शन में जाएंगे या फिर सिंपली वी प्रेस कर देंगे। अब क्योंकि हमने देख रखा है जब हम कैश सेल करते हैं तो जो पैसा आता है उसकी entry हम रिसिप्ट के फॉर्म में करते हैं। तो अभी हम पैसा मंगा रहे हैं तो उसकी entry के लिए हम यहाँ प्रेस करेंगे एफ सिक्स और बनाएंगे एक रिसिप्ट वाउचर। इसके बाद अपन पहले एक डेट दे देंगे बाय प्रेसिंग एफ टू। इसके बाद हमने जिसको क्रेडिट में माल बेचा था उसके अकाउंट को हम क्रेडिट कर देंगे, क्योंकि उसके पास से अब पैसा आ रहा है। अभी अपन ने दो लोगों को क्रेडिट में माल बेचा है, एक रोहन और एक सुनील कंपनी। पहले अपन रोहन अग्रवाल से पैसा मंगाते हैं, तो यहाँ अपन पहले रोहन के अकाउंट को क्रेडिट कर देंगे। इसको आपको बैलेंस शो होने लगेगा। इस बैलेंस का मतलब है कि रोहन ने आपसे इतने रुपए का माल क्रेडिट में ख़रीदा था, अब आपको इतना वापस मंगाना है। तो इतने अमाउंट को जब आप एंटर करते हैं तो इसके बाद आपके पास ऑटोमेटिकली बिल वाइज डिटेल्स की स्क्रीन आएगी। यहाँ पे आपको कोई भी चेंजेस नहीं करने हैं, इसको as it is against reference रहने देना है। इसके बाद जैसे ही आप एंटर करेंगे तो यहाँ आपको टैली ऑटोमेटिकली बता देगा कि रोहन का बिल पेंडिंग है, डेट सात तारीख और अमाउंट बैलेंस और फाइनल बैलेंस पचास हज़ार लेने को आ रहा है। और अगर आप एंटर करते हैं तो आपको ड्यू डेट इसका तीस दिन का दिखाया रहा है और छः मई इक्कीस तक कैसे भी सभी पैसा आ जाना चाहिए। इसके बाद अपन सिंपली इसको कंट्रोल प्लस ए करके सेव कर देंगे। इसके बाद अपन यहाँ पे कैश क्योंकि आ रहा है तो अपने कैश अकाउंट को डेबिट कर देंगे और क्योंकि रोहन के अकाउंट से आ रहा है तो उसको क्रेडिट कर देंगे। तो ये जो बैलेंस दिख रहा था आपको पचास हज़ार का, वो अब आपको दिखना बंद हो जाएगा और ये हो जाएगा ज़ीरो, क्योंकि अपन ने पैसा मंगा लिया है। फिर अपन सिंपली इस एंट्री को कंट्रोल प्लस ए करके सेव कर देंगे। अब अपन को एक और पार्टी से वापस पैसा मंगाना था जिसका नाम था सुनील कंपनी। इसके लिए अगर हम एक डेट चेंज कर लेंगे बाय प्रेसिंग एफ टू। इसके बाद अपन करेंगे सुनील कंपनी अकाउंट को क्रेडिट और कैश अकाउंट को डेबिट। अब ऐसा है, सुनील कंपनी के पास कुछ पैसा अभी बैंक में था और कुछ कैश के फॉर्म में था, तो उसने मुझसे कहा कि भाई मैं आपको दस हज़ार कैश में दे रहा हूँ और पंद्रह हज़ार बैंक से पे कर रहा हूँ। तो यहाँ पे कैश में हम डाल देंगे दस हज़ार रुपये और एस बी आई बैंक को डेबिट करके हम डाल देंगे यहाँ पे पंद्रह हज़ार रुपये और इसको भी हम कर देंगे कंट्रोल प्लस ए करके सेव। अब यहाँ पे अगेन हमने दो लोगों से माल परचेज़ किया था जिसको हमको पैसा देने को आ रहा है। अब हम ये जानते हैं कि पे करने के लिए हम यूज़ करते हैं पेमेंट का ऑप्शन, तो यहाँ पे अपन डालेंगे एफ फाइव। इसके बाद अपन करेंगे अपना date change by pressing F two. इसके बाद अपन पहले अमन शुक्ला को पेमेंट करते हैं, तो क्योंकि अमन के पास पैसा जा रहा है तो हम उसके अकाउंट को डेबिट कर देंगे। फिर ये जो बिल वाइज डिटेल्स का ऑप्शन खुलेगा इसमें आपको शो करने लगेगा कि पाँच मई तक कैसे भी करके आपको पैसा पे करना है। और यहाँ पे जो अगेंस्ट रेफरेंस दिखाई दे रहा है इसको आपको कुछ भी नहीं करना है, एज इट इज़ रहने देना है, कंट्रोल प्लस ए करके स्किप एंड सेव करके आगे बढ़ जाना है। इसके बाद अपन अपने कैश अकाउंट को क्रेडिट कर देंगे और सिंपली इस एंट्री को कंट्रोल प्लस ए करके सेव कर देंगे। जैसे ही अपन पेज अप करेंगे तो हमको ये एंट्री दिखाई दे देगी। इसके बाद हमारी एक और पार्टी थी जिसको हमको पैसा देना था, जिसका नाम था लक्ष्य। इसके लिए अगेन हम डेट चेंज करेंगे। इसके बाद क्योंकि लक्ष्य के अकाउंट में पैसा जाएगा तो लक्ष्य के अकाउंट को हम कर देंगे डेबिट और अमाउंट डाल देंगे यहाँ पे जो भी हमारा है। और उसके बाद जैसे अपन एंटर करते हैं तो बिल वाइज डिटेल्स में हमें ड्यू डेट दिखाने लगेगा और जो भी है वो शो करने लगेगा। इसके बाद हमको सिंपली इसको कंट्रोल प्लस ए करके स्किप करना है और अपने बैंक अकाउंट को, क्योंकि मैं चाहता हूँ लक्ष्य के पास जो पैसा मैं दूंगा पटाऊँगा वो मैं बैंक अकाउंट से पटा रहा हूँ, तो इसके बाद मैं अपने बैंक अकाउंट को क्रेडिट कर दूंगा क्योंकि मैंने पैसा अपने एसबीआई अकाउंट से पे करना चाहा है, और इसको भी, इस एंट्री को भी अब मैं कंट्रोल प्लस ए करके सेव कर दूंगा। तो दोस्तों इस कोर्स के आज के पार्ट में बस इतना ही। उम्मीद है आपको सब समझ आया होगा कि Credit Purchase और सेल्स के बाद जब आपके पास पैसा आता है या जब आप किसी को पैसा पटा रहे होते हो तो आपको कैसी entry पास krni है। जब आप क्रेडिट में परचेस या सेल्स कर रहे हैं तो इसका मतलब है कभी ना कभी आपको कैश रिसीव होना ही है और कभी ना कभी आपको कैश देना ही पड़ेगा। तो हम परचेस के लिए पैसा पटाने के लिए पेमेंट का यूज़ करेंगे और सेल्स के लिए रिसिप्ट का यूज़ करेंगे, ठीक। तो दोस्तों अपन मिलेंगे जल्दी न्यू video में, तब तक के लिए thank you so much for watching and good bye.